कभी आपने सोचा है कि रेल की पटरियों पर ये पत्थर क्यों होते हैं जो आप देख रहे हो? यदि आप रेल से यात्रा करते हैं तो पटरी को देखने के बाद आपके मन में यह सवाल ज़रूर आया होगा, आखिर पटरी पर पत्थर ही क्यों होते हैं, इनकी जगह किसी दूसरी चीज़ का प्रयोग क्यों नहीं किया जाता है। मैं हूं MKS fact और मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि पटरियों पर नुकीले पत्थर ही क्यों होते हैं। रेल की पटरी देखने में जितनी साधारण होती है, हकीकत में वह इतनी साधारण नहीं होती। उन पटरियों के नीचे कंक्रीट के बने प्लेट होते हैं जिन्हें स्लीपर कहा जाता है, जो आप देख रहे हो। इन स्लीपर के नीचे नुकीले पत्थर होते हैं जिन्हें गिट्टी या ब्लेस्ट कहते हैं, जो आप देख सकते हो। इन पत्थरों के नीचे दो अलग अलग तरह की लेयर में मिट्टी होती है और इसके बाद नॉर्मल ज़मीन होता है। हम सबको ये लगता है कि पटरी नॉर्मल मिट्टी पर सिंपल तरीके से बिछी होती है, पर यह सच नहीं है। ट्रैक को गौर से देखने पर आपको लगेगा कि ये थोड़ी ऊंचाई पर होती है, क्योंकि इसके नीचे कई लेयर्स होते हैं। ट्रैक के नीचे जो स्लीपर होते हैं इनको मजबूत से पकड़े रखने व पटरी के गैप को बनाए रखने के लिए इन पत्थरों को बिछाया जाता है। लोहे से बनी एक train का वजन लगभग 10 लाख केजी होता है, जिसे सिर्फ पटरी नहीं संभाल सकती। इतनी भारी भरकम train को संभालने में लोहे के ट्रैक, कंक्रीट व सीमेंट के स्लीपर व पत्थर, इन तीनों का योगदान होता है। वैसे देखा जाए तो सबसे ज़्यादा लोड इन पत्थरों पर ही होता है। पत्थरों की वजह से ही कंक्रीट के बने स्लीपर अपनी जगह से नहीं हिलते। पटरी पर बिछाई जाने वाली गिट्टी यानी पत्थर खास तरह के होते हैं। यदि इनकी जगह गोल पत्थरों का इस्तेमाल किया जाए, जैसा आप देख रहे हो, तो वह एक दूसरे से फिसलने लगेगी। इसलिए पटरियों पर नुकीले व रफ पत्थरों का ही प्रयोग किया जाता है। नुकीले होने के कारण ये एक दूसरे में पकड़ मजबूत बना लेते हैं। जब भी train पटरी से गुजरती है तो ये पत्थर आसानी से train के बाहर को संभाल लेते हैं। इसके अलावा नुकीले पत्थर बिछाने के और भी कारण है। यदि ट्रैक पर पत्थर नहीं बिछाए जाए तो ट्रैक घास व पेड़ पौधों से भर जाएगा। जब train ट्रैक पर चलती है तो कंपन होता है, जिसके कारण पटरियों के फैलने की संभावना रहती है। तो कंपन कम करने व पटरियों को फैलने से बचाने के लिए भी ट्रैक पर पत्थर बिछाए जाते हैं। इसके अलावा ट्रैक पर कंक्रीट होने के कारण जल भराव की समस्या नहीं होती। इन सभी के कारण train की पटरियों पर पत्थर बिछाए जाते हैं। तो आप जान गए होंगे कि train की पटरियों पर पत्थर क्यों होते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करना। अगर आपने अभी तक MKS fact को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं इस चैनल पर ऐसा ही कंटेंट लाता रहूँगा।